इसमें क्या कह रहा है? बताना है, नीचे दिए गए कथन सत्य है या असत्य?
नीचे दिए गए सत्य है या
कारण के साथ अपने उत्तर दीजिए।
कारण जी।
नीचे ये तीनों को बताना है कि ये सही है या गलत है और साथ में उसका कारण भी बताना है, कारण भी देना है।
या गलत। हाँ तो ये
पहला है अच्छा सबसे पहले हमने क्या करना है? हल तो लिख लेना है।
हम्म,
क्या करना है? हल। ठीक है, हल लिख लेंगे। उसके बाद एक नंबर है, एक नंबर लिख लो। अब पढ़ो क्वेश्चन को, क्या कह रहा है।
प्रत्येक पूर्ण संख्या एक प्राकृत संख्या होती है।
प्रत्येक पूर्ण संख्या एक प्राकृत संख्या होती है। मतलब यह है कि जितने भी पूर्ण संख्या हैं वो सब के सब प्राकृत संख्या होती है। क्या ये बात सही है?
या गलत।
ये बात सही है। पूर्ण संख्या कहाँ से शुरू होता है? ज़ीरो से।
ज़ीरो से एक दो तीन बहुत सारा सर चलते रहेगा।
ज़ीरो, एक, दो, तीन, ठीक है, ये सारा पूर्ण संख्या है। प्राकृतिक संख्या कहाँ से शुरू होता है? एक से शुरू होता है, है ना?
एक से
तो अगर हम बात करेंगे तो ये वाला एक से लेकर इधर में जितना भी ये सारा प्राकृतिक संख्या है, लेकिन ये शून्य तो हमारा प्राकृतिक पूर्ण प्राकृतिक संख्या नहीं है। क्वेश्चन में कहा कि जितने भी पूर्ण संख्या है वो सब क्या है? प्राकृतिक संख्या है। तो क्या ये सही बात है?
नहीं।
नहीं, गलत बात है, है ना?
लिखिए गलत।
तो हमें क्या करना है, यहाँ लिखेंगे, लिखेंगे असत्य। क्या लिखेंगे?
असत्य
असत्य। ठीक है, बोलेंगे शून्य
शून्य। पूर्ण संख्या नहीं है।
पूर्ण संख्या है, पूर्ण संख्या नहीं है, पूर्ण संख्या है परंतु प्राकृत,
है। संख्या नहीं है।
प्राकृत संख्या नहीं है। ओके, हो गया, कारण हो गया, कारण दे दिए। <clears throat> दूसरा में आते हैं।
तो
दूसरा क्या कहा?
प्रत्येक पूर्णांक एक परिमेय संख्या हो।
प्रत्येक पूर्णांक, प्रत्येक पूर्णांक मतलब जितना भी पूर्णांक है वो सभी एक परिमेय संख्या होता है।
हाँ।
जितना भी पूर्णांक है वो परिमेय संख्या होता है।
सबके सब परिमेय
बात सही है कि नहीं? पूर्णांक बोलो, अच्छा बोलो, ज़ीरो क्या है?
ज़ीरो पूर्णांक है।
पूर्णांक है। घटा पांच क्या है?
पूर्णांक है।
पूर्णांक है। छह क्या है?
पूर्ण पूर्णांक है।
पूर्णांक है। तो बोलो ये सारा क्या परिमेय संख्या नहीं है?
है सर।
इन सबको हम लोग बटा में एक लिख सकते हैं।
यस।
जैसे ज़ीरो है तो ज़ीरो बटा एक लिख सकते हैं, P बटा क्यू हो गया।
एक लिख सकते हैं में हो गया। जी सर।
ये हमारा क्या हो गया?
परिमेय।
परिमेय संख्या हो गया।
तो सत्य है सर यहाँ सत्य है।
घटा पाँच बटा एक लिख सकते घटा पाँच को।
जी।
तो ये हमारा ये हमारा क्या हो गया? P हो गया और ये हो गया Q हो गया।
पी हो गया ये क्यों हो गया? क्यों? जी सर परिमेय है।
तो P बटा Q के रूप में हम लोगों ने इसको दर्शा दिया, है ना?
जी जी।
और जिसको हम लोग P बटा Q के रूप में लिख सकते हैं वो हमारा क्या होता है? परिमेय संख्या होता है।
है।
यानी जितना भी पूर्णांक है वो सबके सब परिमेय संख्या है।
जी है। सत्य है।
बोलेंगे सत्य। ठीक?
जी।
आ, बोलेंगे
प्रकृति प्रत्येक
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 पूर्णांक
पूर्णांक को
पूर्णांक को
P बटा Q के
रूप में रूप के रूप में से
रूप में लिख
ले
सत्य।
सकते हैं। ठीक है? <clears throat> कोई दिक्कत? तीसरा प्रश्न की ओर आते हैं।
सर वो हम लोग का याद
तीसरा प्रश्न में क्या कहा? प्रत्येक परिमेय संख्या, जितना भी परिमेय संख्या है वो सब के सब एक पूर्णांक होता है।
एक पूर्णांक हम्म, ये बात
क्या ये बात सही है? जितना भी परिमेय संख्या है वो सब पूर्णांक है। क्या ये सही है?
है सर।
पक्का?
पक्का है।
चार बटा पांच क्या है?
परिमेय है।
परिमेय है। क्या ये पूर्णांक है?
ये पूर्णांक तो नहीं।
नहीं है तो हो गया ना गलत बात।
बात तो सही है सर। कि परास्त तो हो
हम्म? ये चार बटा पांच ये हमारा परिमेय संख्या हो गया, लेकिन क्या ये चार बटा पांच पूर्णांक है?
परिमेय तो संख्या हो सर। नहीं।
नहीं है।
पूर्णांक में कभी चार बटा पांच आता है?
नहीं।
नहीं ना आता है जी। <coughs> तो बोलेंगे ये असत्य है।
ये असत्य है। सत्य।
असत्य, असत्य। कारण क्या है? तो जैसे ले लेते हैं, इसी को ले लेते हैं, चार बटा पांच एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या
पाँच हाँ।
है, परंतु परंतु पूर्णांक
हवलदार बोल रहा है कि ये काला सा बोर्ड लिया ना क्या सर?
नहीं है, पूर्णांक नहीं है।